अगर आप IGNOU से bachelor degree, master degree, diploma या फिर सर्टिफिकेट प्रोग्राम करना चाहते हैं तो IGNOU ने जनवरी दो हज़ार तेईस सेशन का न्यू एडमिशन स्टार्ट कर दिया है और इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस वाले पेज पर आना है और इस पेज पर आने के बाद एडमिशन से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है आपको हिंदी में लिखा हुआ मिल जाएगा। और नीचे करेंगे तो जो एडमिशन के लिए ऑफिशियल लिंक है वो यहाँ पर अपडेट किया गया है। IGNOU के ज़्यादातर प्रोग्राम आपको O D L यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किए जाते हैं, जिसके लिए यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे ये पेज ओपन हो जाएगा। और कुछ प्रोग्राम ऐसे हैं जो आपको ऑनलाइन मोड में ऑफर किए जाते हैं, जिसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, फिर ये पेज ओपन हो जाएगा। इन दोनों ही के बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। IGNOU में एडमिशन दो सेशन में होते हैं, जनवरी में और जुलाई में। अभी जनवरी दो हज़ार तेईस सेशन का एडमिशन स्टार्ट किया गया है और लास्ट डेट है एडमिशन का, यानी कि अगर आप bachelor degree, master degree, diploma या फिर सर्टिफिकेट प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक एडमिशन का फॉर्म ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। बाकी जो एडमिशन का लास्ट डेट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा। अगर आप IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको उस प्रोग्राम के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए, जिसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर आप क्लिक करेंगे और ये पेज ओपन हो जाएगा। IGNOU के तरफ से जितने भी प्रोग्राम आपको ऑफर किए गए उन सभी का डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अगर आप कोई प्रोग्राम सर्च करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि हम डाल देते हैं बी ए जी यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स, यहाँ रीड मोर पर क्लिक करेंगे तो इस प्रोग्राम के बारे में आपको सभी इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। जैसे कि ये प्रोग्राम आपको O D L मोड में ऑफर किया गया है और ये प्रोग्राम तीन साल का है। इसे आप हिंदी मीडियम या फिर इंग्लिश मीडियम में कर सकते हैं। एडमिशन के वक्त आपको बताना होगा कि आप इसे कौन से मीडियम में करना चाहते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है इस प्रोग्राम में एडमिशन के लिए आपके पास क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए, यानी कि एलिजिबिलिटी आप यहीं से चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको फीस के बारे में भी बताया जाता है कि पर ईयर या फिर पर सेमेस्टर आपको कितना फीस देना होगा। और ये जो यहाँ पर आपको फीस बताया गया है पर ईयर चार हजार रुपये, तो इसमें आपका तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस और इस बार एक चीज़ नया है डेवलपमेंट फीस, ये जो है दो सौ रुपये भी आपको देना होगा, यानी कि टोटल आपको कितना होगा यहाँ पर आपको सब कुछ ऐड करके बताया गया। इसमें आपका प्रोग्राम फीस, रजिस्ट्रेशन फीस और डेवलपमेंट फीस पर ईयर आपका चार हजार रुपये बताया गया है बी ए जी प्रोग्राम का। ऐसे ही अगर आपको किसी और प्रोग्राम का चेक करना है तो प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इसको मैनुअली ढूंढ सकते हैं और ढूंढने के बाद आप यहाँ रीड मोर पर क्लिक करेंगे तो इस प्रोग्राम के बारे में सभी डिटेल आपको यहाँ पर बता दिया जाता है। तो इसको आप तसल्लीपूर्वक चेक कर लीजिए और उसके बाद आप एडमिशन का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको bachelor degree, master degree, diploma और सर्टिफिकेट सभी का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा।
और इसके अलावा आप नीचे करेंगे, यहाँ पर ये जो आपको सात प्रोग्राम कोड बताया गया है, इनमें से आपको किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इनमें एडमिशन के लिए यहाँ पर ये जो सात प्रोग्राम कोड आपको बताया गया है, इनमें एडमिशन के लिए आपको यहाँ पर फॉर्म फिलअप करना होगा, यानी कि इस वाली वेबसाइट से फॉर्म को फिलअप करना होगा। और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन फीस जो है चार सौ रुपये देना होगा। और उसके बाद फिर आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा। अगर मेरिट लिस्ट में आपका नाम आता है तो फिर आपको फुल प्रोग्राम का पेमेंट करना होगा। आपको किसी और प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो उसका फॉर्म आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई मेरिट लिस्ट वगैरह की जरूरत नहीं पड़ेगी। और नीचे करते हैं, बात करते हैं कि एडमिशन के लिए आपको क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होंगे। तो यहाँ पर आपको बताया गया है पहले आपका पासपोर्ट साइज का फोटो और फिर आपका सिग्नेचर, और इनका क्या साइज रहेगा क्योंकि डॉक्यूमेंट जो भी आपका रहता है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को आपको स्कैन करना होगा और अपलोड करना होगा। और साथ ही में आपका एक एज प्रूफ जिसमें कि आप आधार कार्ड या फिर दसवीं का मार्कशीट दे सकते हैं। और फिर आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन का डिटेल्स, जैसे कि अगर आप बैचलर डिग्री प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं तो आपको ट्वेल्थ क्लास का जो मार्कशीट है वो अपलोड करना होगा। और अगर आप मास्टर डिग्री में एडमिशन लेते हैं तो आपका दसवीं का, बारहवीं का और ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपलोड करना होगा। और साथ ही में ग्रेजुएशन का प्रोविजनल या फिर डिग्री दोनों में से एक आपको अपलोड करना होगा। और IGNOU के कुछ ऐसे प्रोग्राम है जिसमें आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा जाता है, तो अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया है तो ये भी आपको अपलोड करना होगा। और अगर आप S C, S T, O B C category के अंतर्गत आते हैं, इसका आपके पास सर्टिफिकेट है तो ये भी आपको अपलोड करना होगा, नहीं तो आप जनरल कैटेगरी से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर बी पी एल सर्टिफिकेट है तो ये भी आपको देना होगा। और एडमिशन लेने से पहले यहाँ पर आपको एक चीज़ दिया जाता है Common Prospectus, इस पर आप क्लिक करेंगे तो एक ऐसा पी डी एफ फाइल open हो जाएगा। ये जुलाई दो हज़ार बाईस का है, जनवरी दो हज़ार तेईस का अभी नहीं आया है, वो भी कुछ दिनों बाद यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो Common Prospectus में ये होता है कि सभी प्रोग्राम के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दिया जाता है और IGNOU का जो भी रूल रेगुलेशन है वो सब आपको बताया जाता है। तो जब नया Common Prospectus आ जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा। और यहाँ पर आपने देखा होगा, यहाँ पर आपको Scholarship के बारे में भी बताया जाता है। तो इसके बारे में अगर मैं बताने लगा तो वीडियो का साइज काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो Scholarship के बारे में अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने पूरा डिटेल में बता रखा है। और जो एडमिशन का फीस है वो आपको ऑनलाइन ही सबमिट करना होगा, जिसके लिए आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से जितना भी आपका फीस है वो आप ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। ऑफलाइन आपको कुछ भी नहीं करना होगा। तो अगर आपको ओ डी एल प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो उसका फॉर्म आपको यहाँ से फिलअप करना होगा, जिसके लिए आप यहाँ पर click here for new registration पर क्लिक करेंगे। पहले यहाँ पर आपको एक नया रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आप यहाँ पर अकाउंट को लॉगिन करने के बाद एडमिशन का पूरा फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म को कैसे फिलअप करेंगे वो मैं आपको दूसरे वीडियो में बता दूंगा। और इसके अलावा अगर आप एस सी या फिर एस टी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो IGNOU की तरफ से कुछ आपको ऐसे प्रोग्राम बताए गए हैं, जैसे कि उनका लिस्ट आप यहां पर आकर के चेक कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे दिया हुआ है। B S G, B com G, B S C G और इसके अलावा और भी सर्टिफिकेट और डिप्लोमा के प्रोग्राम है। अगर आपके पास एस सी एस टी का सर्टिफिकेट है तो आपको प्रोग्राम फीस नहीं देना होगा, आपका एडमिशन फ्री में हो जाएगा। बस आपको तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस और दो सौ रुपये डेवलपमेंट फीस देना होगा। बाकी जो प्रोग्राम फीस रहता है वो आपको नहीं देना होगा और आपका जो पूरा फीस है प्रोग्राम फीस वो माफ़ कर दिया जाएगा। लेकिन उसके लिए कुछ ज़रूरी टर्म एंड कंडीशन है जो आपको पूरा करना होगा और उसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो का लिंक नीचे दे रखा है, उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, आपको डिटेल में पता चल जाएगा और प्रोग्राम का लिस्ट जो है वो आप यहाँ पर आकर के चेक कर सकते हैं। साथ ही में आपको ये भी बताया गया कि अगर आप S C S T category के अंतर्गत आते हैं तो आपको जो है इसका बेनिफिट सिर्फ एक प्रोग्राम में ही दिया जाएगा। अगर आप दो प्रोग्राम में इसका क्लेम करते हैं तो यानी कि दोनों ही जो आपका एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपको जो है किसी एक का ही बेनिफिट दिया जाएगा। किसी एक प्रोग्राम में आप एडमिशन फीस में छूट पाने के लिए एस सी या फिर एस टी का क्लेम कर सकते हैं। और अगर आपको ऑनलाइन प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो आप यहां पर क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। ऑनलाइन प्रोग्राम्स का डिटेल आप यहां पर क्लिक करेंगे तो इसके बारे में सब कुछ आपको डिटेल में बताया जाता है कि IGNOU में कितने ऑनलाइन प्रोग्राम अवेलेबल है। यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बारे में आपको सभी जानकारी यहाँ पर दे दिया जाता है। एलिजिबिलिटी मीडियम आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। साथ ही में आप ड्यूरेशन और फीस के बारे में भी डिटेल आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और अगर आपको ऑनलाइन प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो यहाँ अप्लाई now पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर नेशनल स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा और ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए आपको एडमिशन का फॉर्म यहाँ पर फिलअप करना होगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और सेम टू सेम यहाँ पर भी आपको पहले एक न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन का ये पूरा फॉर्म है। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद उसके बाद यहाँ पर आप अकाउंट को लॉगिन करेंगे, फिर आपको डॉक्यूमेंट वगैरह ऑनलाइन अपलोड करने होंगे। जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह आप ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए और ओ डी एल प्रोग्राम के लिए अपलोड करते हैं इसको ऑनलाइन वेरीफाई किया जाएगा। और जब सब कुछ सही रहता है तो आपका जो एडमिशन है वो सात से चौदह वर्किंग डेज में कंफर्म हो जाएगा। फिर आपको इनरोलमेंट नंबर और I D card दे दिया जाएगा। जैसे ही आपको इनरोलमेंट नंबर और I D card दे दिया जाता है तो आप IGNOU के स्टूडेंट बन जाते हैं।